Welcome back to my YouTube channel H S study point by S K. आज हम बात करेंगे Active Fire Protection और Passive Fire Protection, ये दोनों क्या होता है और इसके एग्जाम्पल के भी बारे में जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि Active Fire Protection क्या होता है। तो Active Fire Protection में क्या होता है, Active Fire Protection refer to a system, ये ऐसा सिस्टम है that design to actively fire once they start. तो इसमें क्या होता है, Active Fire Protection में जब भी कहीं आग लगती है तो उसमें एक्टिवली उसमें एक्शन लेना पड़ता है, यानी कि किसी आदमी को जाके बुझाना पड़ेगा या कोई हम ऐसे इक्विपमेंट का वहाँ पे अरेंजमेंट करके रखे हैं जिससे कि ऑटोमेटिकल स्प्रिंकल हो जाए, तो यहाँ पे एक्टिवली उसमें काम करना पड़ेगा। तो ऐसे फायर को Active Fire Protection कहते हैं। दूसरा है this system generally require some form of human intervention. तो देखिए यहाँ पे आदमी के इंटरवेंशन की आवश्यकता होती है या ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स जो मशीन लगे हुए होते हैं उसके कारण उससे भी इसको हम एक्सटिंग्विश कर सकते हैं। तो इसमें क्या है, the goal is to suppress और extinguish the fire as soon as it detected. तो इसका मेन मकसद क्या है कि गोल हमारा यही है कि फायर एक्सटिंग्विशर को जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी हम उसको क्या करें, फायर को बुझा दें, एक्सटिंग्विश करें जैसे ही वो डिटेक्ट होता है। तो Active Fire Protection समझ गए। Active Fire Protection वो प्रोटेक्शन है जिसमें आपको वो एक ऐसा सिस्टम है और ऐसा डिजाइन किया गया है कि उसमें जब भी आग लगती है, स्टार्ट होता है, तो वहाँ पे एक्टिवली उसमें एक्शन लेना पड़ता है, जिसमें ह्यूमन इंटरवेंशन की जरूरत होती है या ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स है जो मशीन के थ्रू वहाँ पे मिलता है। तो इसका मेन मकसद यही है कि फायर को किस तरह से जल्दी से जल्दी बुझाया जा सके। चलिए अब इसका Active Fire Protection का एग्जाम्पल यहाँ पे देखते हैं क्या है। तो सबसे पहले देखेंगे फायर स्प्रिंकल। तो फायर स्प्रिंकल क्या होता है, जब भी फायर डिटेक्ट होता है तो ऑटोमेटिक यहाँ पे पानी का स्प्रिंकल होने लगता है या कोई दूसरा एक्सटिंग्विशिंग एजेंट रहता है जिसका स्प्रिंकल ऑटोमेटिक होने लगता है और वहाँ पे हम फायर को बुझा देते हैं, यानी कि जो फ्लेम है उसको सप्रेस करते हैं। Means automatic system that release water और other extinguishing agent when a fire is detected to suppress the flame. Next जो एग्जांपल देखेंगे वो है फायर एक्सटिंग्विशर। फायर एक्सटिंग्विशर क्या है, एक पोर्टेबल डिवाइस है that can be manually use to put off put out a small fire. छोटे आग को बुझाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है फायर अलार्म। ये भी क्या है, Active Fire Protection का एग्जाम्पल है। ये क्या करता है, detect smoke and heat and trigger an alarm to alert occupant and the evacuate. तो ये क्या करता है, फायर अलार्म जब भी आग लगती है तो ये क्या करता है, ये है जो स्मोक को डिटेक्ट करता है, हीट को डिटेक्ट करता है, ट्रिगर करता है, अलार्म देता है, जिससे क्या है ऑक्यूपेंट जो है, ऑक्यूपेंट्स जो हैं, जो उसमें रहते हैं, रहने वाले लोग हैं, वहाँ से इवैक्यूएट करें या भाग जाएं जल्दी से।
नेक्स्ट होता है फायर होज रोल। तो फायर होज रोल बिल्डिंग में लगा हुआ आपने देखा होगा, ये होता है इंस्टॉल इन बिल्डिंग में इंस्टॉल किया होता है। These allow trained person, इसको चलाने के लिए या इसका यूज करने के लिए एक ट्रेंड पर्सन की आवश्यकता होती है, जो क्या करता है, ये manually spray water on the fire, ये फायर पे है जो इसका मैनुअली वाटर का स्प्रे करता है। नेक्स्ट जो है fire suppression system. Fire suppression system में जैसे कि लाइक CO2 और फोम सिस्टम है, तो इसमें क्या होता है, use in place where water is not idle, वहाँ पे पानी का इस्तेमाल, वहाँ पे पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। तो वैसे जगह पे हम लोग फायर सप्रेशन सिस्टम में इस्तेमाल करते हैं, जैसे CO2 हो गया और फोम सिस्टम हो गया। जैसे सब्जेक्ट जैसे कहाँ पे, जैसे डाटा सेंटर है या किचन है, तो यहाँ पे हम है जो वाटर का इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो यहाँ पे हम CO2 या फोम का इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट जो है स्मोक एक्सट्रैक्शन सिस्टम। तो स्मोक एक्सट्रैक्शन सिस्टम में क्या होता है, एक वेंटिलेशन सिस्टम डिजाइन किया गया है जिसमें क्या करता है, स्मोक और जो हॉट गैसेज होता है उसको रिमूव कर देता है बिल्डिंग से, है ना, during fire and aiding in evacuation and fire fighting efforts. और वो क्या करता है, इवैक्यूएशन करने के लिए हेल्प करता है। तो ये हो गया स्मोक एक्सट्रैक्शन सिस्टम। चलिए अभी नेक्स्ट देखते हैं कि Passive Fire Protection किसे बोलते हैं और उसका एग्जाम्पल क्या होता है। Passive Fire Protection में क्या होता है, passive fire protection involve structure element. तो इसमें जो स्ट्रक्चर जो एलिमेंट होते हैं जिसपे बिल्डिंग बनी हुई होती है या बिल्डिंग मटेरियल है, डिजाइन टू कंटेन और slow the spread of fire. मतलब इस तरह से डिजाइन किया जाता है जो कि फायर को क्या करता है, फायर का जो स्प्रेड होता है उसको स्लो कर देता है। And giving people more time to evacuate, और आदमी को अधिक समय देता है भागने के लिए। And fighter more time to respond, और जो फायर फाइटर होते हैं जो आग बुझाने के लिए आते हैं उनको भी रिस्पॉन्स करने के लिए समय देता है, काफ़ी समय देता है। तो ऐसे को हम लोग क्या बोलते हैं, Passive Fire Protection. यानी कि एक बिल्डिंग मटेरियल है जो बिल्डिंग बनाया जाता है उसी समय इसका इस्तेमाल किया जाता है, और जब आग लगती है तो उन मटेरियल के कारण यहाँ पे फायदा होते हैं। नेक्स्ट जो है passive system are built into the structure of the building. तो क्या कर किया जाता है इसको पैसिव सिस्टम में क्या किया जाता है, जो स्ट्रक्चर बिल्डिंग का होता है and do not require any human action. और इसमें क्या होता है, जो स्ट्रक्चर होते हैं उसी में पहले से ही उस तरह का मटेरियल प्रोवाइड कर दिया जाता है, और जब आग लगती है तो उस समय है जो किसी ह्यूमन एक्शन की आवश्यकता यहाँ पे नहीं होती है। अब इसके हम एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि फायर रेसिस्टेंट बिल्डिंग मटेरियल। तो फायर रेसिस्टेंट बिल्डिंग मटेरियल में क्या होगा, इसके जो बाल्स रहते हैं या फ्लोर्स रहते हैं या सीलिंग जो रहते हैं वो फायर रेसिस्टेंट मटेरियल के बनाया जाता है, सच है जैसे कंक्रीट हो गया, फायर रेटेड जिप्सम हो गया, बोर्ड हो गया, या फायर रेसिस्टेंट ग्लास हो गया, इस सारे चीज़ों का इस्तेमाल उसके साथ किया जाता है। और जब फायर लगता है तो ये सारे चीज़ है जो आग को स्प्रेड होने से बचाता है। नेक्स्ट है फायर डोर्स होते हैं, फायर डोर्स लगाया जाता है। फायर डोर्स क्या होता है? Specially design door that contain fire and smoke. तो एक स्पेशली डिजाइन किया हुआ डोर होता है जो क्या करता है, जब आग लगता है तो फायर और स्मोक को है जो रोक देता है, वो कुछ समय के लिए, सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम, कुछ समय के लिए रोक देता है, जिससे क्या होता है जो वहाँ पे ऑक्यूपेंट है यानी कि जो उसमें रहने वाले हैं उसको भागने का समय मिलता है। तो ये हो गया फायर डोर्स जो कि Passive Fire Protection का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है फायर रेसिस्टेंट कोटिंग। तो फायर रेसिस्टेंट कोटिंग में क्या होता है, material apply to a steel beam, जो स्टील के बीम होते हैं बिल्डिंग में उसके ऊपर अप्लाई किया होता है, जो स्ट्रक्चर कंपोनेंट होता है उस पर अप्लाई किया हुआ रहता है। That protect them from heat and fire, और वो क्या करता है, हीट और फायर से उसको प्रोटेक्ट करता है। Preventing the building from collapsing, और बिल्डिंग जो ज़्यादा आग लग जाने के कारण जो स्ट्रक्चर वगैरह गल जाते हैं यानी कि कोलैप्स होने की जो संभावना रहती है वो काफ़ी कम हो जाती है। नेक्स्ट देखेंगे कंपार्टमेंटेशन। कंपार्टमेंटेशन मतलब डिवाइड कर देना। The division of a building into fire resistant section and compartment. तो यहाँ पे इस तरह से किया जाता है, उसको डिवीजन कर दिया जाता है जो कि फायर रेसिस्टेंट सेक्शन में और कंपार्टमेंट में उसी को बोल सकते हैं, जैसे कि फायर वॉल हो गया, फायर रेटेड फ्लोर्स हो गया, to limit the spread of fire. ये क्या करता है, फायर को रोकने, फायर को स्प्रेड होने से बचाता है। नेक्स्ट जो है स्मोक बैरियर। स्मोक बैरियर में क्या होता है, smoke barrier structure element that prevent the movement of smoke, माने जो आग लगने के बाद जो स्मोक होता है उसको क्या करता है, फैलने से क्या करता है, प्रिवेंट करता है यानी रोकता है। And helping to keep escape routes clearly, और भागने का रास्ता क्या करता है, ये क्लियर रखता है। नेक्स्ट है फायर स्टॉपिंग। तो फायर स्टॉपिंग में क्या होता है, ये material and technique use to seal gaps in fire rated walls, यानी फायर रेटेड जो बाल्स होते हैं उसके बीच में जो गैप होता है उस गैप को क्या करता है फायर स्टॉपिंग, उस गैप को फिल कर देता है, जिसके कारण the floor to prevent the spread of fire and smoke through opening which as pipes. तो यहाँ पे क्या होता है, जो दीवारों के बीच में जो गैप रहते हैं वो फिल कर देने के कारण वहाँ पे क्या होता है, फायर्स जो होते हैं और जो स्मोक होते हैं उस गैप के थ्रू निकल नहीं पा, वहाँ पे गैप फिल किया हुआ रहता है इसलिए वो निकलता नहीं है। तो ये सारे चीज़ें हो गए। अभी आपने एग्जाम्पल देखा Passive Fire Protection का। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, जो हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में जरूर शेयर करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दें ताकि हमारे जितने भी वीडियो रिलीज हो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।